टाटा का कमाल, लॉंच किया नेक्सोन का सस्ता वेरियंट, एक दशमलव एक शून्य लाख रुपय तक घट गई कीमत। देश की प्रमुख वाहन निर्माता कमपनी टाटा मोटर्स ने हाल ही में अपनी मशहूर एस्यूवी टाटा नेक्सोन के नए अफ्तार को बजार में उतारा था। आकरशक युक और दमदार इंजन से लैसस एस्यूवी की शुरुवाती कीमत उस वक्त एस्यूवी की शुरुवाती कीमत आट दशमलव एक पांच लाख रुपय थी। लेकिन अब कमपनी ने इसका नया किफायती बेस वेरियंट पेट्रोल और डीजल दोनों पावर ट्रेन में पेश किया है। कमपनी ने इसे नेक्सोन स्मार्ट ओप नाम दिया है। इसके बेस वेरियंट की शुरुवाती कीमत 7.9 लाख रुपय एक्स शुरूम तैकी है। टाटा नेक्सोन का ये पेट्रोल बेस वेरियंट तक करीबन 15,000 रुपय तक सस्ता है। दूसरी और कम्पनी ने डीजल बेस वेरियंट की शुरुआती कीमत 10 लाख रुपय तेकी है। महिंद्रा XUV 3XO के बजार में आने के बाद कम्प्टीशन और बढ़ गया है। दरसल, महिंद्रा ने अपनी SUV को बेहद ही कम कीमत 7.49 रुपय में बजार में उतारा है। संभव है कि इसी के चलते टाटा ने ने नेक्सॉन के ने बेस वेरियंट को पेश किया है। अन्य वेरियंट की घटाए कीम्तः, टाटा मोतर्स ने नेक्सॉन के कुछ अन्य वेरियंट की कीमत में भी भारी कटोती की है। Smart Plus और Smart Plus S variant की कीमत पहले से क्रमशर 30,000 रुपय और 40,000 रुपय तक कम कर दी गई हैं. अब Smart Jore की कीमत 8.9 शून्य लाख रुपय और Smart Jore S variant की कीमत 9.4 शून्य लाख रुपय से शुरू होती है. 1.1 शून्य लाख रुपय तक सस्ती हुई Nixon Diesel. Tata Motors ने Nixon Diesel को दू नई variants Smart Jore और Smart Jore S में पेश किया है. Smart Plus नया Entry Level variant है और इसकी कीमत 10 लाख रुपय से शुरू होती है और Smart Plus S variant के लिए ग्रहकों को 10.6 शून्य लाख रुपय खर्च करने होंगे. इन नए variants को launch किये जाने के बाद Nixon Diesel की कीमत पिछले मॉडल की तुलना में 1.1 शून्य लाख रुपय तक सस्ती हो गई है. क्या हुआ है कोई बदलाव? Tata Nixon के इन नए base variants के engine mechanism कोई बदलाव नहीं किया गया है. ये पहले की ही तरह 1.2 लीटर टर्बू पीटूल, 120 शून्य लीटर का टॉक इंजन और 1.5 लीटर डीजल इंजन, 115 श्वशक्ती की पावर और 260 लीटर का टॉक के साथ आती है. इस SUV में 5 स्पीड मैनूल, 6 स्पीड मैनूल और 6 स्पीड अंट के अलावा 7 स्पीड डूल क्लच ट्रांस्मिशन का विकल्प मिलता है कितना दमदार इंजन, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कमपनी नई नेक्सन में 1.2 लीटर का टर्बो पेट्रूल इंजन देगी जिससे SUV को 125 पीएस की पावर के साथ 225 न्यूटन मीटर का टॉप भी मिलेगा इस इंजन के साथ डूल क्लच आटोमेटिक ट्रांस्मिशन को भी ओफर किया जाएगा कमपनी की ओर से मौझूदा SUV में 1.2 लीटर का पेट्रूल इंजन दिया जाता है जिससे 120 पीएस और 170 न्यूटन मीटर का टॉप मिलता है वही रीजल का 1.5 लीटर इंजन भी विकल्प के तौर पर मिलता है जिससे SUV को 115 पीएस और 260 न्यूटन मीटर का टॉप मिलता है कितनी होगी सुरक्षित SUV में सुरक्षा की बात की जाए तो इसमें 6 ABEX, ABS, EBD, HAC जैसे सेफटी फीचर के साथ ही ADIS को भी दिया जा सकता है अगर कमपनी इसमें ADIS जैसा सेफटी फीचर वाफ़ करेगी तो यह 4 मीटर से छोटी SUV में पहली SUV होगी जिसमें इस फीचर को दिया जाएगा हालांकि इस से कार की कीमत बढ़ जाएगी ऐसे में इसे सभी वे रेंट में नहीं ओफ़ किया जाएगा मिलते हैं यह फीचर्स टाटा नेक्सोन में 10.25 इंच का टच स्क्रीन, फुली डिजिटल ड्राइवर दिस्प्ली, वाइरलेस चार्जर, वेंटिलिटेड, फ्रंट सीट, क्रूस कंट्रूल, सबबूफर के साथ नौट स्पीकर जे बील साउंड सिस्टम, वोयस असिस्टेड इलेक्रिक संरूफ और भी बहुत कुछ मिलता है वही सेफटी के लिहाज से इसमें, छे एबे, हिल्स्टॉट असिस्ट, इलेक्रोनिक स्टेबिलिटी, कंट्रोल, ESP, टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम, टीपीमेस, तीन सो साथ डिगरी कैमरा आधी शामिल है वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेर करें और सब्सक्राइब जरूर करें